Hey guys, welcome to the session. आज हम बात करने वाले हैं 16 फरवरी के current affairs की, जो UPSC और अदर स्टेट के जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उनके लिए इम्पोर्टेंट है। तो आपने अभी तो जो न्यूज़ न्यूज़पेपर या न्यूज़ चैनल में देखा होगा ऑपरेशन दोस्त के बारे में। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने भूकंप प्रभावित जो सीरिया और तुर्की का इलाका है, सीरिया और तुर्की का इलाका, वहाँ पर मानवीय चिकित्सा सहायता भेजने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। कहाँ पर? सीरिया और तुर्की में जो अभी भूकंप प्रभावित इलाके हैं हुए हैं, वहाँ पर केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, इसको याद रखेंगे, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने वहाँ पर जो सहायता थी, मानवीय चिकित्सा सहायता, वो भेजने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जो ऑपरेशन दोस्त है ये भारत सरकार द्वारा सीरिया और तुर्की की सहायता के लिए शुरू किया गया एक घरेलू खोज और बचाव अभियान है। हाल ही में तुर्की सीरिया भूकंप ने दोनों देशों को तबाह कर दिया था। तो ये सवाल बन सकता है, जो तुर्की और सीरिया को भारत ने मदद भेजी थी, उस जो वहाँ पर अभियान था उसका नाम क्या था? तो उसका अभियान का नाम था ऑपरेशन दोस्त। ये खास तौर से ध्यान रखा है रखना है। भारत आज एक ट्वीट कर तुर्की और सीरिया को आपातकालीन राहत सामग्री प्रदान कर रहा है। ये भी ट्वीट करके बताया है कि भारत जो है इसको सहायता प्रदान कर रहा है। दोस्त का मतलब हिंदुस्तान में भी और तुर्की में भी दोनों दोस्त ही होता है। हिंदुस्तानी और तुर्की दोनों में दोस्त का मतलब दोस्त ही होता है। मार्बर्ग वायरस, इक्वेटोरियल गिनी ने मार्बर्ग वायरस रोग के अपने पहले प्रकोप की पुष्टि की है। ये इक्वेटोरियल गिनी में मार्बर्ग वायरस फैल रहा है, वहाँ पर उसने इसकी पुष्टि की है। ये मार्बर्ग रोग या एमबीडी क्या है? एमबीडी एक अत्यधिक विषाणुजनक रोग है। अब ये ध्यान रखना है, जो मार्बर्ग है, मार्बर्ग वायरस फैल रहा है, एमबीडी जो उससे रोग हो रहा है, ये किससे फैल रहा है? वायरस से। वायरस है, वायरल डिजीज़ है जो मनुष्य में रक्त स्रावी बुखार का कारण बनता है। इसमें ब्लड बहता है, ये इस तरह का बुखार आता है इसमें। यह मार्बर्ग वायरस से फैलने वाली बीमारी है। मार्बर्ग और इबोला, इबोला वायरस के बारे में आपने सुना होगा, वो भी वायरस से फैलता है। ये दोनों वायरस फिलोविरिडे परिवार यानी कि फिलो वायरस के सदस्य हैं। तो अगर इसका परिवार पूछा जाएगा, फिलो वायरस या फिलोविरिडे, वही ये परिवार है इसका, मार्बर्ग का भी और इबोला का भी। मार्बर्ग में बुखार आता है जिसमें ब्लड बहता है, रक्त स्राव होता है। टिप्पणी करने के लिए इस तरह की छोटी चीज़ आ जाती है कई बार UPSC में, तो ध्यान रखना उस पर।
उन्नीस सौ सड़सठ में जन, जर्मनी में 1967 में, कहाँ पर? जर्मनी में मार्बर्ग और फ्रैंकफर्ट में एक साथ प्रकोप के बाद मार्बर्ग वायरस रोग का पता चला था। जर्मनी और जर्मनी में ये उन्नीस सौ सड़सठ में इसका सबसे पहले पता लगा। मार्बर्ग जो है संक्रमित लोगों के रक्त यानी कि ब्लड, स्राव, अंगों या अन्य शारीरिक तरल पदार्थों के साथ सीधे संपर्क में आ जाता है। इन तरल पदार्थों से दूषित सतहों और सामग्रियों के माध्यम से मानव से मानव संचरण के माध्यम से फैलता रहता है। तो मानव से मानव फैलता है क्योंकि वायरल है। मार्बर्ग जो वायरस है उसका प्राकृतिक, प्राकृतिक वाहक जो है अफ्रीकी अफ्रीकी फल चमगादड़ है। प्राकृतिक वाहक कौन है इसका? अफ्रीकी फल चमगादड़, यानी कि इसके थ्रू फैलता है, जो वायरस को ले जाता है लेकिन इससे बीमार नहीं पड़ता है। अब ये चमगादड़ खुद तो बीमार नहीं पड़ता है इस वायरस से, लेकिन ये वायरस को इधर से उधर फैला देता है, जिससे ये व्यक्ति में, किसी व्यक्ति में आ जाता है और उसके बाद व्यक्ति से व्यक्ति तक चलता रहता है मार्बर्ग वायरस। एमबीडी के लिए अब तक कोई टीका या एंटीवायरल उपचार स्वीकृत नहीं है, यानी कि कोई भी ऐसा मान्य उपचार नहीं आया है जिससे एमबीडी का इलाज किया जा सके। ना तो कोई एंटीवायरल ऐसा कोई उपचार है, नहीं ऐसा कोई टीका आया है। लक्षणों को कम करने के लिए पुनर् पुनर् पुनर्जलीकरण उपचार जीवित रहने की संभावना में सुधार कर सकता है। पुनर्जलीकरण उपचार यानी कि पानी वगैरह का उसका इस्तेमाल करके। हालांकि 2020 में ईवीडी के खिलाफ जेबडेनो यानी कि ए डी ट्वेंटी सिक्स जेबो और एम वेबया M V A B N फिलो को मार्केटिंग ऑथराइजेशन द्वारा ऑथराइजेशन दिया गया था। मार्केटिंग ऑथराइजेशन मिला है इनको ईवीडी के खिलाफ, लेकिन क्लिनिकल ट्रायल में इसकी प्रभावकारिता साबित नहीं हुई है। वैसे ही इसको ऑथराइजेशन दे दिया था, लेकिन जो क्लिनिकल ट्रायल होते हैं उस उसने इसको ऑथराइज्ड नहीं किया। डिप्टी स्पीकर का पद, जो डिप्टी स्पीकर हैं अभी ये चर्चा में क्यों आया? सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर का चुनाव करने के लिए में विफल रहने पर केंद्र और पांच राज्यों, जिसमें राजस्थान, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और झारखंड को नोटिस नोटिस दिया। तो जब सुप्रीम कोर्ट ने इन पांच राज्यों को नोटिस दिया तो ये चर्चा में आ गया। संवैधानिक स्थिति क्या है डिप्टी स्पीकर के पद की? अनुच्छेद तिरानवे क्या कहता संविधान का कि लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की स्थिति से संबंध है अनुच्छेद 93। लोकसभा का अध्यक्ष और लोकसभा के उपाध्यक्ष से कौन सा अनुच्छेद संबंधित है? अनुच्छेद 93। और 178 में किसी राज्य की विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के लिए संबंधित स्थिति शामिल है। किसी भी राज्य की जो विधानसभा है उसमें अध्यक्ष होगा, उपाध्यक्ष होगा, उसकी स्थिति क्या होगी ये बताया गया है 178 में।
तो क्या डिप्टी स्पीकर का होना जरूरी है? अनुच्छेद तिरानवे और एक सौ अठहत्तर दोनों में एक वर्ड है करेगा, शब्द का उपयोग किया गया जो दर्शाता है कि संविधान के तहत अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव अनिवार्य है। अनिवार्य चुनाव है जो संविधान के तहत अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का अनुच्छेद 93 और ए वन एट सेवेंटी एट के तहत करेगा वर्ड से साबित होती है। समय सीमा क्या है इसके चुनाव की और क्या प्रक्रिया है? तो जो आर्टिकल 93 और 178 है उसमें यथाशीघ्र शब्द का उल्लेख किया गया है, लेकिन वे एक विशिष्ट समय सीमा निर्धारित नहीं करते हैं। यथाशीघ्र मतलब जल्दी से जल्दी जितना हो सके इनका चुनाव कराया जाएगा, पर कोई ऐसी डेट फिक्स नहीं करेगी उस पर। सामान्य तौर पर लोकसभा और राज्य विधानसभा दोनों में नए सदन के पहले सत्र के दौरान अध्यक्ष का चुनाव करने की प्रथा रही है। ये एक प्रथा बनी आ रही है कि लोकसभा का जो अध्यक्ष है वो पहले सत्र के जो दौरान जो है उसको चुनाव किया जाएगा और डिप्टी स्पीकर का चुनाव दूसरे सत्र में होगा। तो पहले सत्र में अध्यक्ष का, दूसरे सत्र में डिप्टी स्पीकर उपाध्यक्ष का। यथाशीघ्र वर्ड है बस कि जल्दी से जल्दी से चुनाव हो, लेकिन डेट फिक्स नहीं है। लोकसभा की प्रक्रिया और कार्य संचालन के नियम कहते हैं कि उपाध्यक्ष का चुनाव उस तारीख को होगा जो अध्यक्ष तय कर सकते हैं। तो पहले अध्यक्ष का चुनाव होगा, फिर अध्यक्ष उसको तय कर दे या दूसरे सत्र में उसका चुनाव कर ले, ये डिपेंड करता है। एक बार सदन में उनके नाम का प्रस्ताव पेश करने के बाद डिप्टी स्पीकर का चुनाव किया जाता है। पहले सदन में उसका उनका नाम पेश किया जाता है। एक बार चुने जाने के बाद डिप्टी स्पीकर आमतौर पर सदन की पूरी अवधि के लिए पद पर बना रहता है। जब तक सदन की पूरी अवधि रहती है तब तक ये पद पे रहता है। राज्य विधानमंडलों के विधानसभाओं के लिए अनुच्छेद चौरानवे या ए और अनुच्छेद 179 इसके तहत अध्यक्ष या उपाध्यक्ष अपना कार्यालय खाली कर देंगे यदि, तो 94 में भी और 179 में दोनों में दिया है कि अध्यक्ष हो या उपाध्यक्ष हो अपना पद छोड़ सकता है अगर वह सदन का सदस्य नहीं रहता है। पहली कंडीशन, अगर वो सदन का सदस्य नहीं होगा तो खुद छोड़ छोड़ देगा। एक दूसरे को इस्तीफा दे सकते हैं तब भी वो अपना छोड़ सकते हैं, यानी कि उपाध्यक्ष अध्यक्ष को और अध्यक्ष उपाध्यक्ष को। सदन के तत्कालीन सदस्यों के बहुमत द्वारा पारित लोकसभा के एक संकल्प द्वारा पद से हटाया जा सकता है। या तो लोकसभा संकल्प पारित कर, पारित करके इसको हटा दे, या वो अपना इस्तीफा खुद दे दे, या सदन जो है जिस सदन का वो अध्यक्ष या उपाध्यक्ष है वही ना रहे तो तब भी ये अपना पद छोड़ सकता है। शक्तियाँ, पावर क्या है इसकी? अनुच्छेद 95 का वन कहता है कि जब अध्यक्ष का पद खाली होगा तो कार्यालय के कर्तव्यों का पालन उपाध्यक्ष द्वारा किया जाएगा। कि अगर अध्यक्ष नहीं हुआ तो कौन काम करेगा, उसकी जगह पर उपाध्यक्ष करेगा। ये 95 का क्लोज वन आर्टिकल कहता है।
सामान्य तौर पर सदन की बैठक की अध्यक्षता करते समय उपाध्यक्ष के पास अध्यक्ष के समान शक्तियाँ होती हैं। अगर उपाध्यक्ष अध्यक्ष वाले काम कर रहा है तो उसकी शक्तियाँ भी अध्यक्ष वाली होंगी। बार बार ये माना गया है कि अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उपाध्यक्ष या सदन की अध्यक्षता करने वाले किसी व्यक्ति द्वारा दिए गए फैसले के खिलाफ अध्यक्ष से कोई अपील नहीं की जा सकती। मान लो अध्यक्ष वहाँ पर नहीं है और उनका काम उपाध्यक्ष संभाल रहे हैं, तो उपाध्यक्ष ने जो निर्णय लिए हैं उन निर्णयों के खिलाफ अध्यक्ष से बाद में अपील नहीं की जा सकती है। क्या डिप्टी स्पीकर के चुनाव में देरी के मामले में अदालतें हस्तक्षेप कर सकती हैं? अगर डिप्टी स्पीकर का चुनाव नहीं हुआ, उसमें देरी हो गई, तो क्या अदालत उसमें हस्तक्षेप करेगी या नहीं? 2021 में दिल्ली उच्च न्यायालय के सम, समकक्ष या समक्ष एक याचिका दायर की गई थी, जिसमें तर्क दिया गया था कि डिप्टी स्पीकर के चुनाव में देरी ने अनुच्छेद तिरानवे, जिसमें पवन रिले बनाम स्पीकर लोकसभा और अन्य का उल्लंघन किया है, 93 का उल्लंघन किया है। ये 2021 में एक दिल्ली उच्च न्यायालय में याचिका दायर की गई। हालाँकि विधायिका को डिप्टी स्पीकर चुनने के लिए मजबूर करने वाली अदालत की कोई मिसाल नहीं रही है। न्यायालय आमतौर पर संसद के प्रतिक्रियात्मक संचालन में हस्तक्षेप नहीं करते हैं, फिर भी ये रिट जारी हुई थी। अनुच्छेद 122 एक कहता है कि संसद में किसी भी कार्यवाही की वैधता प्रक्रिया की कथित अनियमितता के आधार पर प्रश्नगत नहीं की जाएगी। जो संसद की वैधता है किसी भी कार्यवाही की, वो प्रश्नगत नहीं लाई जाएगी। हालाँकि अदालतों के पास कम से कम इस बात की जाँच करने का अधिकार है कि डिप्टी स्पीकर के पद के लिए चुनाव क्यों नहीं हुआ, क्योंकि संविधान जितनी जल्दी हो सके चुनाव की परिकल्पना करता है। क्योंकि संविधान कह रहा है जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी चुनाव करो, तो चुनाव हुआ क्यों नहीं, इस पर देख रेख कर सकता है वो, उसको जाँच कर सकता है कि चुनाव जो है हुआ क्यों नहीं है, ज़्यादा उसमें कुछ हस्तक्षेप नहीं कर सकता है सुप्रीम कोर्ट या कोर्ट। हिरासत में मौत चर्चा में क्यों आया? गृह मंत्रालय के अनुसार पिछले पाँच वर्षों में हिरासत में सबसे अधिक अस्सी मौतें गुजरात में हुई हैं। हिरासत में सबसे अच्छी मौत कहाँ, सबसे ज़्यादा मौत कहाँ हुई है? गुजरात में अस्सी मौतें हुई हैं। तो ये ध्यान रखना, हिरासत में, पुलिस हिरासत में जो मौत होती है उनमें सबसे ज़्यादा गुजरात नंबर वन पे रहा है अस्सी मौतों के साथ। ये डाटा है स्टेट वाइज, इसमें 2017-18 रेड कलर से दिया है, 18-19 ब्लू कलर से दिया है और 19-20 येलो कलर से, और ये लाइट ब्लू में दिया है 20-21 और 21-22 ग्रीन कलर में दिया है। नीचे स्टेट दिए हैं। तो गुजरात का डाटा अगर हम देखेंगे तो 2017-18 का ये रेड वाला है, 14 मौतें हुई थी गुजरात में, 13 हुई थी 18-19 में और 17 हुई थी 19-20 में ये वाली, और 24 हुई हैं 21-22 में, सॉरी ये 19-20 में, और 20-21 में हुई थी 17, 19-20 में हुई थी 12, लेकिन 21-22 में 24 मौतें हिरासत में, हिरासत में हुई हैं, पुलिस हिरासत में। तो सबसे ज़्यादा हुई हैं कहाँ पर? गुजरा, गुजरात में 24 21-22 में।
महाराष्ट्र में उन्नीस ग्यारह तीन तेरह तीस इसी तरह से है और ये आगे चल चल के उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु और बिहार का डेटा है। तो अस्सी मौतें गुजरात में हुई हैं पिछले पाँच वर्षों में। हिरासत में जो होने वाली मौतें हैं इसको कस्टडियल डेथ कहते हैं। इससे मतलब है पुलिस हिरासत में अथवा मुकदमे की सुनवाई के दौरान न्यायिक हिरासत में या कारावास की सजा के दौरान व्यक्तियों की मृत्यु। या तो वो पुलिस हिरासत में हो या उन पर मुकदमे की सुनवाई चल रही हो और न्यायिक हिरासत में हो या वो कारावास की सज़ा काट रहे हो तब उनकी मृत्यु हुई हो। तो इसके कई कारण हो सकते हैं जिसमें बल का अत्यधिक प्रयोग, लापरवाही अथवा अधिकारियों द्वारा दुर्व्यवहार। जैसे पुलिस वगैरह कुछ बात उगलवाने के लिए, कोई चीज़ उनको निकालने के लिए ज़्यादा बल का प्रयोग कर देता, बहुत मौत हो जाए, या कोई लापरवाही ऐसी हो जाए किसी वजह से तब उसकी मौत हो जाए, या अधिकारियों ने ऐसा कोई दुर्व्यवहार कर दिया जेल में तब मौत हो जाए, तो ये वजह शामिल है उसमें। भारत के विधि आयोग के अनुसार गिरफ्तार किए गए अथवा हिरासत में लिए गए व्यक्ति के खिलाफ लोक सेवक द्वारा किया गया अपराध हिरासत में हिंसा के समान होता है। हिरासत में हिंसा, अगर कोई लोक सेवक इनमें से कोई अपराध करता है तो वो हिरासत में हिंसा आएगा, कस्टडियल वायलेंस कहलाएगा। भारत में जो हिरासत में मौतों के मामले आए हैं 2017-18 के दौरान पुलिस हिरासत में मौत के कुल 146 मामले आए थे। 2017-18 में 146 मौतें हुई थी हिरासत में। 18-19 में 136 हुई, फिर 19-20 में 112, 20-21 में 100 और 21-22 में 175 सबसे ऊपर पहुंच गई। तो 175 टोटल मौतें हुई हैं 21-22 में। पिछले पाँच वर्षों में हिरासत में सबसे अधिक मौतें गुजरात में 80 हुई हैं और इसके बाद महाराष्ट्र छिहत्तर, उत्तर प्रदेश इकतालीस, तमिलनाडु चालीस और बिहार अड़तीस। ये इस तरह से इनका क्रम है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग या नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, इसने 201 मामलों में मौद्रिक राहत और एक अन्य मामले में अनुशासनात्मक कार्यवाही की सिफारिश की है। तो इन सब पे नज़र रखता है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। हिरासत में जो मौतें हो रही हैं उनकी वजह क्या है? हिरासत में मौत होने की वजह क्या है? एक तो मजबूत कानून का अभाव है, दूसरी है संस्थागत चुनौतियाँ। भारत में अत्याचार विरोधी कानून नहीं है कि अगर किसी पर अत्याचार हो रहा है किसी कैदी पे तो उन पे ऐसा कोई अत्याचार विरोधी कानून है ही नहीं। और अभी तक हिरासत में हिंसा का अपराधीकरण भी नहीं किया गया है कि अगर हिरासत में हिंसा हुई है तो उसको अपराधी नहीं मानते हैं। मान लो पुलिस ने ज़्यादा पीट दिया हिरासत में लेके तो उसको अपराध नहीं माना जाता है। साथ ही दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्यवाही को लेकर भी भ्रम की स्थिति है। जो दोषी अधिकारी होते हैं जिनकी वजह से ऐसा हो जाता है तो उसमें भी अभी कुछ क्लियर नहीं है।
संपूर्ण कारावास प्रणाली स्वाभाविक रूप से अपारदर्शी बनी हुई है अभी, ऐसी कोई पारदर्शिता है ही नहीं जिसकी वजह से इस पर ध्यान दिया जाए। भारत बहुप्रशिक्षित कारावास सुधार सुनिश्चित करने में भी विफल रहा है और ये खराब परिस्थितियों, भीड़भाड़, जनशक्ति की भारी कमी तथा कारावास में नुकसान के खिलाफ न्यूनतम सुरक्षा से प्रभावित होती रही है। तो भीड़ बहुत है हमारी जेलों में, खराब परिस्थितियाँ हैं, जनशक्ति की भारी कमी है और ये सब जो है कारावास में नुकसान जितना भी है इसके खिलाफ न्यूनतम सुरक्षा से प्रभावित होती रही है। अत्यधिक बल का प्रयोग हो जाता है। हाशिए पर जी रहे समुदाय को लक्षित करने तथा आंदोलनों में भाग लेने वाले अथवा विचारधाराओं का प्रभाव प्रचार करने वाले लोगों को राज्य अपनी शासन व्यवस्था के विपरीत मानता है। अगर कोई समुदाय हाशिए पर है, वो आंदोलन करने लग जाए, कुछ ऐसी जो मान लो मीटिंग्स वगैरह उनमें भाग लेने लग जाए, कोई अलग विचारधारा लेके आ जाए, तो जो सरकार है, राज्य है, वो उसको अपने विपरीत मानता है। उन्हें नियंत्रित करने के लिए अत्यधिक बल का प्रयोग कर लेता है और उस पर अत्याचार करता है। मान लो कोई जैसे किसान बिल आया था, उनके खिलाफ किसान आंदोलन कर रहे थे, तो उनको सरकार अपने खिलाफ मान लेती है और उन पर कोई ऐसी कार्रवाई कर देती है मान लो, तो उसको अत्यधिक बल प्रयोग करना कहते हैं। लंबी न्यायिक प्रक्रिया, न्यायालय द्वारा अपनाई जाने वाली लंबी, खर्चीली और औपचारिक प्रक्रियाएँ गरीबों और कमजोर लोगों को हतोत्साहित करती हैं। उन उनको न्याय नहीं मिल पाता है, बहुत खर्चीली उन इतनी प्रक्रिया दस दस बीस बीस साल केस चल रहे हैं, तो गरीब आदमी कहाँ तक इसको हैंडल करेगा, इस वजह से भी ये एक वजह है इसकी। जो अंतर्राष्ट्रीय मानक है उनका अनुपालन नहीं हो रहा है। हालाँकि भारत ने वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में उत्पीड़न के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र अभिसमय पर हस्ताक्षर किए, परंतु इसका अनुसमर्थन किया जाना अभी भी बाकी है। तो संयुक्त राष्ट्र अभिसमय जो है उस पर हस्ताक्षर कर रखे हैं भारत ने 1997 में, लेकिन फिर भी वो पूरी तरह से अप्लाई नहीं हुआ है। जबकि हस्ताक्षर करना केवल संधि में निर्धारित दायित्वों को पूरा करने के लिए देश के प्रयोजन को इंगित करता है। हाँ भी देश का प्रायोजन है, हमने हस्ताक्षर कर दिया, हम इसको सपोर्ट करते हैं। दूसरी ओर ये अनुसमर्थन प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के लिए कानूनों और तंत्रों के प्रभाव में लाए जाने पर जोर देता है। चिकित्सा उपेक्षा अथवा चिकित्सा के देखरेख का अभाव और यहाँ जहाँ तक कि आत्महत्या की घटनाओं में वृद्धि, ये इसके अन्य वजह हैं। जो चिकित्सकीय देखरेख है उसकी उपेक्षा की जाती है। मान लो किसी को ज़्यादा मार दिया और उसकी कोई दिक्कत हो गई उसकी बॉडी में, तो उसको चिकित्सा के देख देख रेख में नहीं रखा जाएगा, या सही से चिकित्सा के देखभाल नहीं कराई जी। लेकिन या दूसरी वजह हो सकती है आत्महत्या। कुछ लोग जो है जेल में या कस्टडी में आत्महत्या कर लेते हैं। कानून प्रवर्तन अधिकारियों को का खराब प्रशिक्षण अथवा जवाबदेही की कमी, जो अधिकारी हैं उनका प्रशिक्षण, उनकी ट्रेनिंग सही नहीं है, जवाबदेही नहीं है उनसे कुछ, तो ये भी वजह है। सुधारक केंद्रों की अपर्याप्तता या दयनीय स्थिति है। जो सुधार केंद्र हैं या जेलें हैं उनमें अपर्याप्तता है। एक एक रूम में मान लो दो लोगों के रहने की जगह तो उसमें दस दस लोग ठूस रखे हैं, तो ये वजह भी हो सकती है। कैदी के स्वास्थ्य अथवा मौजूदा चिकित्सकीय स्थिति जिसका हिरासत में रहते हुए पर्याप्त रूप से समाधान या इलाज नहीं किया गया है। कैदी उसमें कस्टडी में है, लेकिन उसकी पर्याप्त रूप से कोई समाधान नहीं किया गया, उसकी चिकित्सकीय मेडिकल कंडीशन उसकी अच्छी नहीं है, तो ये सब वजह है ये सारी चीज़ों की। संवैधानिक प्रावधान क्या है इसके? एक तो अनुच्छेद इक्कीस है और एक अनुच्छेद बाईस है। जिंदगी जीने का अधिकार आर्टिकल ट्वेंटी वन क्या कहता है? कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन अथवा व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता है। कोई भी कानूनी प्रक्रिया हो, जैसे आपको मैं अजमल कसाब वाला एग्जाम्पल दूँगा। अजमल कसाब ने ब्रूटली सबको कितनी गोलियाँ चलाई थी मुंबई में, मुंबई केस जो हुआ था, लेकिन फिर भी उसको एक प्रक्रिया से गुजारा गया, उसको न्यायिक हिरासत में रखा गया, फिर जेल में रखा गया, उस पर कानून के हिसाब से उस पर मुकदमा चला, फिर उसको मर्सी पिटीशन जो राष्ट्रपति से क्षमा याचना है वो दी गई, उसका भी उसको मौका दिया गया, जब जाकर उसको फांसी हुई। तो एक कानून जो जो द्वारा स्थापित प्रक्रिया है वो दी जानी चाहिए। किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता है, चाहे वो कितना भी बड़ा केस करके है, उसको एक प्रक्रिया से गुजारना पड़ेगा। ये आर्टिकल 21 के अनुसार अत्याचार से सुरक्षा प्रदान करना भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21, जिसमें जीवन जीने का अधिकार आता है, इसके तहत एक मौलिक अधिकार है। किसी की भी अत्याचार से सुरक्षा की जाएगी, ये आर्टिकल 21 कहता है। 22 कह रहा है कुछ मामलों में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्रदान करता है। कुछ मामलों में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्रदान करना भारत के संविधान के अनुच्छेद बाईस एक के तहत परामर्श का अधिकार भी एक मौलिक अधिकार है। तो परामर्श का अधिकार क्या है? मौलिक अधिकार है आर्टिकल 22 वन के हिसाब से। मान लो कोई वकील से परामर्श लेना चाहे, किसी से परामर्श लेना चाहे, तो उसका वो मौलिक अधिकार है। राज्य सरकार की भूमिका क्या है इसमें? भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची के अनुसार पुलिस और सार्वजनिक व्यवस्था राज्य की सूची के विषय है। राज्य सूची में आता है पुलिस और सार्वजनिक व्यवस्था। ध्यान रखना है, सवाल पूछते हैं पुलिस किस विषय में, किस सूची में आता है? राज्य सूची में आता है। मानवाधिकारों की सुरक्षा सुनिश्चित करना प्राथमिक रूप से संबंधित राज्य सरकार का उत्तरदायित्व है। तो मानवाधिकार सुनिश्चित करती है, ये भी किसके, किसका उत्तराधिकार है? राज्य सरकार का। केंद्र सरकार समय समय पर सलाह जारी करती है और उसने मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे को भी अधिनियमित कर रखा है। तो इसके मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब आया था? 1993 में। इसमें लोक सेवकों द्वारा कथित मानवाधिकार उल्लंघनों की जाँच के लिए एनएचआरसी और राज्य मानवाधिकार आयोग की स्थापना का प्रावधान है। अगर कोई उल्लंघन ऐसा होता है तो उसकी जाँच के लिए राष्ट्रीय यानी कि केंद्र सरकार के लेवल पे भी है और राज्य सरकार के लेवल पे है मानवाधिकार आयोग।
कानूनी प्रावधान क्या है इसमें? जो दंड प्रक्रिया संहिता है या भारतीय दंड संहिता है। आपराधिक प्रक्रिया संहिता यानी कि सीआरपीसी की धारा इकतालीस को 2009 में, सीआरपीसी की धारा कौन सी? धारा इकतालीस, इसको 2009 में संशोधित किया गया था ताकि सुरक्षा उपायों को इसमें शामिल किया जा सके और ये सुनिश्चित किया जा सके कि गिरफ्तारी और पूछताछ के लिए हिरासत में लेने हेतु उचित आधार और दस्तावेजी प्रक्रियाएँ हों, कानूनी प्रतिनिधित्व के माध्यम से सुरक्षा उपलब्ध हो ताकि गिरफ्तारी परिवार, मित्र और जनता के लिए पारदर्शी हो सके। जो कानूनी प्रतिनिधित्व है उसके माध्यम से इसको उपलब्ध कराया जाएगा, जो दस्तावेजी प्रक्रियाएँ हैं। और भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 330 और 331 में जबरन कबूलनामे हेतु नुकसान पहुंचाने को लेकर सजा का प्रावधान है। कौन सी? भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 330 और 31 ये कहती है कि अगर किसी ने कि, किसी को हिरासत में लेके उसके जबरन कबूल करवा लिया कोई गुनाह, तो उसमें सजा होगी, इसको सजा का प्रावधान है कबूल करवाने वाले को। कैदियों के खिलाफ हिरासत में यातना के अपराध को आईपीसी की धारा 302, 304, 304 ए और 306 के तहत लाया गया है। अगर कोई यातना देता है कैदियों को हिरासत में रख के, तो ये आईपीसी की धारा उस पर लगेंगी। भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के तहत उसको संरक्षण दिया गया। अधिनियम की धारा 25 कहती है कि पुलिस के सामने किए गए कबूलनामे को न्यायालय में स्वीकार नहीं किया जा सकता है। ये बहुत अच्छा ध्यान रखना इसको। अधिनियम की धारा 25 ये कह रही है कि अगर कोई कबूलनामा पुलिस के सामने कर लिया तो उसको न्यायालय स्वीकार नहीं करेगा, न्यायालय में उसको स्वीकार करना पड़ेगा, तब कबूल करना पड़ेगा, तब जाकर उसको न्यायालय जो है स्वीकार करेगा। अधिनियम की धारा 26 में प्रावधान है कि व्यक्ति द्वारा पुलिस के समक्ष किया गया कबूलनामा व्यक्ति के खिलाफ साबित नहीं किया जा सकता। अगर किसी कैदी ने पुलिस के सामने कुछ कबूल कर लिया है तो वो उसके खिलाफ सबूत नहीं बन जाएगा जब तक कि वो मजिस्ट्रेट के सामने ये चीज़ कबूल ना कर ले। भारतीय पुलिस अधिनियम अठारह सौ इकसठ कहता है, इसकी धारा सात और उनतीस उन पुलिस अधिकारियों की बर्खास्तगी, दंड या निलंबन का प्रावधान करती है जो अपने कर्तव्यों के निर्वहन में लापरवाही करते हैं या ऐसा करने में अयोग्य हैं। ये भारतीय पुलिस अधिनियम की धारा पुलिस अधिनियम अठारह सौ इकसठ की धारा सात और उनतीस कहती है कि अगर कोई पुलिस का अधिकारी अपने कर्तव्य में लापरवाही करता है तो उसकी बर्खास्तगी हो सकती है, उसका निलंबन हो सकता है, उसको दंड दिया जा सकता है।
अत्याचार तथा क्रूर, अमानवीय या अपमानजनक उपचार या दंड की रोकथाम सहित मानवाधिकार कानूनों और विनियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए। ये इसका सॉल्यूशन है। बल के उचित प्रयोग तथा संदिग्धों को नियंत्रित करने के गैर खतरनाक तरी, तरीकों पर कानून प्रवर्तन अधिकारियों के लिए व्यापक और प्रभावी प्रशिक्षण कार्यक्रम का संचालन कर सकता है। मौत के कारणों का पता लगाने और जिम्मेदार पक्षों को जवाबदेह ठहराने के लिए हिरासत में हुई सभी मौतों की स्वतंत्रता और निष्पक्ष जांच कर सकता है। तो ये था गाइज आज का कुछ current affairs. उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।